Atomic absorption spectroscopy में इंस्ट्रूमेंटेशन को डिस्कस कर रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने सोर्स ऑफ रेडिएशन को डिस्कस कर लिया है। सोर्स ऑफ रेडिएशन में दो मेन सोर्स हैं जो कि एच सी एल और ई डी एल है। इसके बाद हमारे पास सेकंड चीज़ आती है Automizer. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Automizer. अब Automizer होता क्या पहले नंबर पे, तो इसकी पहले हेडिंग दे दो ऑटोमाइजेशन। इस प्रोसेस को जिसमें Automizer यूज़ कर रहे होते हैं इस प्रोसेस को नाम देते हैं ऑटोमाइजेशन। ऑटोमाइजेशन, ऑटोमाइजेशन ले लीजिए हमारे पास टॉपिक है जो आज हमने डिस्कस करना है। देखो ऑटोमाइजेशन होता है किसी भी कंपाउंड को, सब्सटेंस को लो, सब्सटेंस को लेके आपने कन्वर्ट कर देना है इसको एटम्स के अंदर। किस में कन्वर्ट कर देना है? एटम्स में। इस प्रोसेस को नाम दे रहे होते हैं ऑटोमाइजेशन। क्या नाम दे रहे होते हैं? ऑटोमाइजेशन। सही। देखो मेरे पास कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे मैं कहता हूँ जी मेरे पास एन ए सी एल है, एन ए सी एल में सोडियम का साइज़ छोटा होता है, क्लोरीन का साइज़ ज़्यादा होता है। यह है हमारे पास एन ए सी एल। अब इसके साथ कोई ऐसा तरीका कार करो जिससे ये सोडियम अलग हो जाए और क्लोरीन अलग हो जाए। इस प्रोसेस को नाम देंगे ऑटोमाइजेशन। क्या नाम देंगे? Atomization. The process in which a substance is converted into atomic state. The process, ये ऐसा तरीका कार जिसमें कोई भी सब्सटेंस को हम कन्वर्ट कर रहे होते हैं एटॉमिक स्टेट में। द प्रोसेस इन विच, जिसमें अ सब्सटेंस, जिसमें कोई भी शय is converted into, is converted, इसको हम कन्वर्ट कर रहे होते हैं converted into atomic state, atomic state, atomic state में कन्वर्ट कर रहे होते हैं। इस प्रोसेस को नाम दे रहे होते हैं is called automisation. अच्छा याद रखिए हमारे पास ऑटोमाइजेशन कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, वो स्टेप्स हम देख लेते हैं। स्टेप्स हेडिंग दे दो, स्टेप्स इन्वॉल्व इन ऑटोमाइजेशन। सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है आपने सोल्यूशन बनाना है जिस कंपाउंड की आप एनालिसिस करना चाहते हो। मैं सपोज किया एन ए सी एल की एनालिसिस करना चाहता हूँ, एन ए सी एल के अंदर जो सोडियम एटम है ना, इसकी एनालिसिस करना चाहता हूँ। इसके एनालिसिस के लिए सबसे पहला क्या काम है जी, इसका सोल्यूशन बना लो एन ए सी एल का। ये मेरे पास एक बीकर है, बीकर के अंदर सॉल्वेंट डालो और एन ए सी एल डालो, एन ए सी एल डालो और इसके अंदर कुछ ना कुछ सॉल्वेंट डालो और ये हमारे पास क्या बन जाएगा, एन ए सी एल का सोल्यूशन बन जाएगा। पहला स्टेप ये होता है। पहला स्टेप क्या होता है कि सोल्यूशन ऑफ एन ए सी एल बना लो। ये क्या हमारे पास सोल्यूशन ऑफ एन ए सी एल, ये एन ए सी एल का सोल्यूशन है। इसके बाद जो सेकंड स्टेप आ जाता है वो होता है डेजोल्यूशन। सो डेजोल्यूशन क्या दिया है, डिसॉल्वेशन। इसके अंदर जो सॉल्वेंट इसको निकाल देना है, डी सॉल्वेशन। डिसॉल्वेशन क्या होता है, इसके अंदर जो सॉल्वेंट मौजूद है इसको एवेपोरेट करवा दो। इसको क्या करवा दो, एवेपोरेट करवा दो। एवेपोरेट करवाओगे बाकी हमारे पास लास्ट में एन ए सी एल बच जाएगा। क्या बच जाएगा, एन ए सी एल। अब डिसॉल्वेशन के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट प्रोसेस आ जाता है वो है ऑटोमाइजेशन।
ऑटोमाइजेशन। ऑटोमाइजेशन में क्या करना है, आपने इसके अंदर जो एटम्स हैं उनको अलग अलग कर दो, उनको क्या करो, अलग अलग कर दो। ये मैंने अलग अलग कर दिए। ऑटोमाइजेशन के बाद नेक्स्ट जो चीज़ आती है, इसके ऊपर रेडिएशन गिराओ कोई ना कोई। रेडिएशन गिराने के बाद इसको कर दो एक्साइट। ये हमारे पास क्या है, रेडिएशंस हैं। रेडिएशन जैसे इसके ऊपर गिरेंगी, गिरने के बाद ये क्या क्या चीज़ बन जाएगा हमारे पास, एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा। ये क्या हो गया, एक्साइट। और एक्साइट के बाद ये खुद रेडिएशन को एमिट करता है। और नेक्स्ट हमारे पास जो स्टेप आ रहा होता है वो होता है डी एक्साइटेशन, डी एक्साइटेशन। और ये चीज़ हमारे पास कहलाती है ऑटोमाइजेशन। लास्ट में हमारे पास इसमें से कुछ ना कुछ रेडिएशन निकलेंगी, ये हमारे पास कुछ ना कुछ रेडिएशन निकली। ये पूरे का पूरा प्रोसीजर है, यानी कि इसके अंदर जो स्टेप्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, सबसे पहला स्टेप है जी formation of solution. Solution formation है, इसको बाज़ दफ़ा नहीं भी लिख रहे होते हैं, लेकिन मैं लिखूँगा इसको। सोल्यूशन फॉर्मेशन, जिस कंपाउंड का एनालिसिस करना चाहते हैं उसका सोल्यूशन बनाना, सोल्यूशन फॉर्मेशन। सोल्यूशन फॉर्मेशन के लिए एक सॉल्वेंट चाहिए होता है जिसके अंदर आपने उस सॉलिड को डिजोल्व करना है। इसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ है वो है डीसॉल्वेशन। डीसॉल्वेशन, डीसॉल्वेशन में आप सॉल्वेंट को रिमूव कर रहे होते हो, सॉल्वेंट एवेपोरेशन होता है। आप गर्म करो, गर्म करने के बाद सॉल्वेंट एवेपोरेट हो जाए, एवेपोरेट हो जाए, सॉल्वेंट एवेपोरेशन, एवेपोरेशन, सॉल्वेंट की एवेपोरेशन हो रही होती है। इसके बाद जो थर्ड स्टेप है वो है वोलाटाइजेशन, वोलाटाइजेशन, टाइजेशन, वोलाटाइजेशन। अब वोलाटाइजेशन में क्या होता है कि फॉर्मेशन ऑफ गैसियस मॉलिक्यूल, यहाँ पे आपके दोनों के दोनों एटम्स अलग अलग हो जाएंगे। फॉर्मेशन में अभी थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन मजीद कर दूंगा। Explain formation of gaseous, gaseous atoms, ये गैसियस मॉलिक्यूल कर लो, गैसियस मॉलिक्यूल ज़्यादा अच्छा वर्ड है। गैसियस मॉलिक्यूल्स बन जाएंगे जब आप क्या करोगे, वोलाटाइजेशन करोगे मॉलिक्यूल्स। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है यह है डिसोसिएशन। डिसोसिएशन कह लो या ऑटोमाइजेशन कह लो, डिसोसिएशन। इसमें जो मॉलिक्यूल होता है वो एटम्स में कन्वर्ट हो जाता है। Molecule dissociate into, molecule dissociate हो जाता है, डिसोसिएट इनटू एटम्स, एटम्स के अंदर डिसोसिएट हो जाएगा। और इसके बाद हमारे पास होती है आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन के बाद होगी एक्साइटेशन, एक्साइटेशन। तो ये हमारे पास सारे के सारे स्टेप्स हैं जो कि इन्वॉल्व हो रहे होते हैं। मैं कहता हूँ सपोज किया मैंने एन ए सी एल का सबसे पहले सोल्यूशन लिया, ये ज़रा गौर कीजिएगा। यहाँ पे मैंने लिया एन ए प्लस और सी एल नेगेटिव। जब सोल्यूशन की फॉर्म में होंगे ये आयंस की, यानी आयंस होंगे इसमें। अब इसमें से जैसे मैं सोल्यूशन को निकाल दूँगा, यानी यहाँ पे इवेपोरेशन करवाऊँगा, इवेपोरेशन जो पहला स्टेप है हमारे पास, सॉल्यूशन, सॉरी सॉल्यूशन फॉर्मेशन पहला स्टेप है। डीसॉल्वेशन, सॉल्वेंट को रिमूव करवा दो। देखो जैसे आप एवेपोरेशन करवाओगे, एवेपोरेशन करवाने के बाद इसमें जो सॉल्वेंट होगा वो बाहर निकल जाएगा, बाकी हमारे पास सॉलिड NaCl बन जाएगा, NaCl सॉलिड बन जाएगा। इसके बाद दोबारा फिर आपने क्या करवाना है, ऑटोमाइजेशन, ऑटोमाइजेशन, ऑटोमाइजेशन करवानी है, जिसको हम वोलेटाइजेशन डिसोसिएशन इन दोनों को मिलाकर ऑटोमाइजेशन कहते हैं। इसमें आपका क्या होता है जी, आपका Na अलग हो जाता है और Cl अलग हो जाता है, यानी दोनों के दोनों एटम्स, दोनों के दोनों एटम्स यहाँ से अलग हो जाते हैं। इसके बाद हमने आगे एनालिसिस करना था सोडियम का। सोडियम के ऊपर हम कोई ना कोई रेडिएशन गिराएंगे जिसकी वजह से हमारे पास ये एक्साइट हो जाता है, एक्साइटेशन आ गया। नेक्स्ट एक्साइटेशन में क्या होता है जी, Na एक्साइटेड स्टेट में हो जाता है और इसके बाद जब दोबारा डी एक्साइट होता है तो यही डी एक्साइटेशन, जब डी एक्साइटेशन होता है तो हमारे पास यही दोबारा नॉर्मल या ग्राउंड स्टेट वाला बन जाता है और यहाँ पे कुछ ना कुछ रेडिएशंस एमिट होती हैं, कुछ ना कुछ रेडिएशंस एमिट होंगी। ये था जी हमारे पास एक सीक्वेंस। इस सीक्वेंस को याद रखिएगा। सबसे पहले आपके पास सोल्यूशन होगा, सोल्यूशन में से एवेपोरेशन करवाओगे तो NaCl सॉलिड फॉर्म में, क्योंकि जब सॉल्वेंट निकल जाएगा बाकी सॉलिड फॉर्म बच जाएगा। इसके बाद आपने इसको गर्म करना है, गर्म करने के बाद हमारे पास Na और Cl अलग अलग हो जाएंगे, क्योंकि हमने एनालिसिस करना है N का, Na का, सोडियम का करना है। सोडियम करने के लिए हमारे पास एक्साइटेशन नेक्स्ट स्टेप है, इसके ऊपर रेडिएशन गिरा होगा जिसकी वजह से एक्साइट होगा, एक्साइट के बाद डी एक्साइट होगा और हमारे पास रेडिएशन को एमिट करेगा और इसी रेडिएशन की हम पहचान कर रहे होते हैं, इसी रेडिएशन की पहचान कर रहे होते हैं। और ये वाले हम चंद एक ऑटोमाइज़र का नाम याद रख लो, ये वाले ऑटोमाइज़र हम Atomic absorption spectroscopy में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सही, atomizer, atomizer used in atomic absorption spectroscopy. Atomic absorption spectroscopy के अंदर जो ऑटोमाइज़र हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो कौन कौन से, सबसे जो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बर्नर्स। इनको डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहला क्या है, बर्नर्स। सेकंड नंबर पे जो हमारे पास ऑटोमाइज़र है यह है non flame atomizer. Non flame यानी बर्नर से बिल्कुल, बर्नर के अंदर आप फ्लेम का इस्तेमाल कर रहे होते हैं ऑटोमाइजेशन के लिए, और ये होता है नॉन फ्लेम ऑटोमाइज़र, ऑटोमाइज़र। इसके बाद थर्ड नंबर पे है वह है cold flame atomizer, cold flame atomizer, atomizer. ये तीन तरह के ऑटोमाइज़र है, burners, non flame atomizer and cold flame atomizer. ये था जी हमारे पास आज का लेक्चर Atomic absorption spectroscopy के हवाले से। इसको लाजमी याद रखिए, ऑटोमाइजेशन होती क्या, ऑटोमाइज़र होता क्या है, ऑटोमाइज़र का फंक्शन क्या होता है, कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात कौन कौन से ऑटोमाइज़र हम यूज़ कर सकते हैं। इंशाअल्लाह नेक्स्ट हम बर्नर को एक्सप्लेन करेंगे। बर्नर के आगे मजीद दो टाइप्स होती हैं, एक होता है प्रीमिक्स चैम्बर बर्नर, एक होता है टोटल कंजम्पशन बर्नर। वो दोनों के दोनों देख लेंगे। आगे वाले जो नॉन फ्लेम ऑटोमाइज़र होता है इसमें ग्रेफाइट फर्नेस आ जाती है, कोल्ड फ्लेम ऑटोमाइज़र इसमें हम एच जी या मरकरी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये था जी हमारे पास आज का लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। इसका एक स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।